महंगे महंगे पार्लर्स जैसी प्रोफेशनल party makeup base कैसे बनाई जाती है, जिससे मेकअप भी बहुत फ्लॉलेस लगता है और बेस भी ना फटती है, ना ग्रे होती है और लॉन्ग लास्टिंग बहुत ज़्यादा रहती है। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Anum Ehsaan. आज आपके साथ मैं प्रोफेशनल party makeup base का बहुत ही आसान सा मेथड शेयर करूंगी। इतनी सारी प्रोडक्ट्स होती हैं, नहीं समझ आती कौन सी प्रोडक्ट्स यूज़ करनी है, क्रीम बेसिस, पाउडर बेसिस, पता नहीं क्या क्या होता है। सो मैं आपको एग्जैक्ट बिल्कुल मुख्तसर सी प्रोडक्ट्स बताऊंगी, बहुत इजीली अवेलेबल होंगी आपके पास। आप उनके साथ एक बेहतरीन सी party makeup base बना सकते हो बहुत ही आसानी से, जो ना फटेगी ना ग्रे होगी, आपका मेकअप सारा दिन लॉन्ग लास्टिंग रहेगा और बिल्कुल भी केकी नहीं लगेगा। जो स्टेप्स मैं बताने लगी हूँ बहुत आसान है और आपने इनको ऐसे ही फॉलो करना है। अच्छा, इसमें कोई कस्टमाइज बेस का चक्कर भी नहीं है। चलें जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बारी आती है स्किन प्रेप की। तो हम यहाँ पर कोई लंबी चौड़ी स्किन प्रेप नहीं करेंगे, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप प्रोडक्ट्स लगाते हो उतने ज़्यादा आपके मेकअप केकी लगता है। यहाँ पर मैं टीवी पेंट स्टिक के साथ आपको बताने लगी हूँ प्रोफेशनल मेथड। सो इसके लिए सबसे पहले आपने ये करना है कि प्राइमर आपने नहीं लगाना, ठीक है। टीवी पेंट स्टिक के साथ प्राइमर का कोई जोड़ नहीं है, आपने हरगिज़ नहीं लगाना, बेस आपकी फट जाएगी, ख़राब हो जाएगी, फिर आपने कहना है कि हमारी बेस ख़राब हो गई है। प्राइमर करने स्किप, उसकी जगह मैं क्या करूँगी, हल्का सा मॉइस्चराइज़र मैंने पहले से लगाया हुआ है। मैं फेस के ऊपर सबसे पहले आपने फिक्सिंग स्प्रे कर लेना है, कोई सा भी आपके पास मौजूद है, मिस रोज़ का है, ग्लैमरस का है, निक्स का है, कोई भी आपने कर लेना है और उसको ड्राई कर लेना है। आपने स्पंज से कर लें या वैसे एयर ड्राई होने दें, ठीक है जी। बस यही थी हमारी स्किन प्रेप, सिंपल सी। स्किन प्रेप करने के बाद एक ऑप्शनल स्टेप है कि आप जो है ना color correction कर लें। अगर आपकी स्किन पर मसले मसाइल हैं, ठीक है, आपकी स्किन पर पिगमेंटेशन है, डार्क सर्कल्स हैं या कोई रेडनेस वगैरह है, तो आप उसी के हिसाब से कलर करेक्टर का इस्तेमाल कर लें। यहाँ पर मैं डेमो के लिए आपको हल्का सा orange corrector इस्तेमाल करके दिखा रही हूँ, जो कि डार्क सर्कल्स और पिगमेंटेशन के ऊपर यूज़ होता है, और जो ग्रीन होता है वो आप यूज़ करते हो रेड एक्नी वगैरह के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने हल्का सा अप्लाई करके ब्लेंड कर लिया। अगर आपको पिगमेंटेशन का इशू नहीं है तो आप ये वाला स्टेप स्किप कर सकते हो। तो ये करने के बाद हमने क्या करना है, हमने direct TV paint stick apply करनी है। कलर मैं यहाँ पर 45 यूज़ कर रही हूँ। कलर तो आपने अपने हिसाब से यूज़ करना है, लेकिन आप लोग कमेंट्स में बहुत ज़्यादा पूछते हो कि कलर भी बताएं, तो शेड नंबर भी मैंने आपको बता दिया, it is F S forty five shade. TV paint stick लगाने के बाद अभी मैंने इसकी ब्लेंडिंग भी स्टार्ट नहीं की और यहाँ पर मैं अब सीक्रेट आपको एक बताने लगी हूँ फ्लॉलेस party makeup base का, जो कि पार्लर्स में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। वो हल्की सी जो है ना इसमें लिक्विड फाउंडेशन का ड्रॉप ऐड करती हैं। अगर आपकी ड्राई स्किन है आप लोगे नॉर्मल लिक्विड फाउंडेशन, अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप मैट फाउंडेशन ले सकते हो, ठीक है। कोई भी मैट फाउंडेशन अफोर्डेबल, महंगी, जो भी आपके पास पड़ी हुई है, एक ड्रॉप आपने पूरे फेस के लिए यूज़ करना है। यहाँ पर स्टिक की मिकदार भी बहुत ज़्यादा आपने नहीं लगानी, ठीक है। आपकी बेस बहुत फ्लॉलेस बनेगी। गर्मियों में वैसे भी बहुत ज़्यादा फाउंडेशन फेस के ऊपर नहीं लगाते, आपका मेकअप ख़राब हो जाता है। सो मुनासिब सी मिकदार लगाएं और ब्लेंडिंग पे ध्यान दें यहाँ पर।
बहुत अच्छी सी ब्लेंडिंग करनी है आपने, तीन चार मिनट लगा के अच्छी सी ब्लेंडिंग कर लें, स्किन के अंदर बेस को सेट हो जाना चाहिए, ठीक है जी। अब बेस हमारी यहाँ पर मुकम्मल तौर पर सेट हो चुकी है। अब मरहला आता है कि हमने पैन केक यूज़ करना है, हमने पाउडर बेस यूज़ करनी है, हमने कॉम्पैक्ट यूज़ करना है। आखिर हम क्या यूज़ करें, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चैनल से इंट्रोड्यूस करवाने लगी हूँ, आसमा अहमद व्लॉग्स के नाम से इनका चैनल है, जहाँ पर ये अपने जो है ना डेली लाइफ की रूटीन शेयर करती हैं। कनाडा में रहती हैं, वहाँ की डेली लाइफ भी आपके साथ शेयर करती हैं, इंटरटेनमेंट के साथ साथ इंफॉर्मेशन भी देती हैं कि वहाँ की ज़िंदगी कैसी है, किस तरह से लाइफ होती है, वहाँ पर क्या करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, विजिट्स कराती रहती हैं बहुत ज़्यादा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इनके चैनल का लिंक दिया, आपने वहाँ पर जाकर इनके चैनल को विजिट करना है और सब्सक्राइब करना है, साथ ही अपनी वीडियोज़ भी देखनी है। चलें जी, चलते हैं वापस अपनी वीडियो की तरफ। तो मैं आपको बताती हूँ कि एक basic professional party makeup base में इस तरह की चीज़ों से ज़्यादातर अवॉइड किया जाता है। कुछ लोग यूज़ कर लेते हैं पैन केक्स वगैरह, लेकिन ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि पैन केक्स, मिनरल बेसिस इन चीज़ों से दूर रहते हैं और कोई सा भी कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। ग्लैमरस फेस का बहुत अच्छा, अगर आप लोग अफोर्डेबल ढूंढ रहे हो ग्लैमरस फेस का ले लो, ठीक है। इससे ज़्यादा ऊपर जाना चाहते हो तो स्वीट टच का भी अच्छा है, और उससे ऊपर सबसे ज़्यादा तो मैक का होता है ना, मैक ओरिजिनल, वो जो मैक का स्टूडियो फिक्स कॉम्पैक्ट पाउडर होता है, उसकी बात कर रही हूँ मैं, ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पर क्योंकि हम अफोर्डेबल की रेंज में ही रहेंगे, सिर्फ एक टीवी पेंट स्टिक है जो हमने थोड़ी सी एक्सपेंसिव ली थी, क्योंकि हम प्रोफेशनल मेथड की बात करें तो प्रोफेशनल मेथड में टीवी पेंट स्टिक सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। चलें जी, यहाँ पर अब मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर अच्छे से लगा लिया। शेड है इसका ज़ीरो वन, मैंने सोचा आपको बता दूं, आप लोग फिर पूछते रहते हो। तो यहाँ पर इसके एंड पर मैं एक बार फिक्सिंग स्प्रे कर दूंगी दूर से, ठीक है, बहुत ज़्यादा नज़दीक करके नहीं करना, पैचेस पड़ जाते हैं वरना। आपने हल्का सा दूर करके हल्का सा फिक्सिंग स्प्रे अप्लाई कर लेना है। और फिक्सिंग स्प्रे अप्लाई करने के बाद आपने इसके ऊपर ना ब्यूटी ब्लेंडर चलाना है, कुछ भी नहीं करना है, इसको ऐसे ही ड्राई होने दें आप, ठीक है। ये फ़ौरन से एक दो मिनट के अंदर ड्राई हो जाएगा। उसके बाद लास्टली आप हल्का सा लूज़ पाउडर लगाना चाहो तो लगा लो, अगर आपकी ऑयली स्किन है, नहीं है ऑयली स्किन तो आप ऐसे भी छोड़ सकते हो। हल्का सा लूज़ पाउडर लगाएं and your base is all ready, ठीक है। ज़बरदस्त तरीके से आपकी बेस रेडी है। आ, बहुत ही सिंपल सा मेथड था, ना हमने कोई customize base बनाई, ना हमने कोई लंबे चौड़े प्रोसीजर किए, ठीक है। सिंपल से मेथड, जो बीच बीच में मैंने ट्रिक्स बताई हैं ना आपको कि इस स्टेप पे ये करना है, छोटी छोटी जो टिप्स होती हैं यही वो सीक्रेट्स होते हैं जो पूरी गेम को चेंज करते हैं, पूरा आपका जो है ना मेकअप की लुक ही चेंज हो जाती है जी। आपने सेम इस वीडियो का मेथड फॉलो करना है और अपनी बेहतरीन सी party makeup base आपने घर पर बनानी है अपनी, या आप अपने पार्लर में भी इस मेथड को यूज़ कर सकते हो। बहुत ही हाईली प्रोफेशनल मेथड मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। और जी मैं आपसे मिलूंगी किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जिस चैनल को मैंने शाउट आउट दिया आपने उनको ज़रूर विजिट करना है। बहुत अच्छा चैनल है, बहुत अच्छा कंटेंट बना रही हैं, आपने उनको जाके सब्सक्राइब करना है, उनकी वीडियोज़ को वॉच करना है। मैं आपसे मिलूँगी किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।